Hello friends, welcome to our YouTube channel Hariti Study Hub. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है किस तरीके से हमने ASP.NET C Sharp के अंदर जो है CSS की हेल्प के साथ जो आप मेरे वीडियो के अंदर सामने स्क्रीन देख रहे हैं, login screen, बहुत ही अट्रैक्टिव स्क्रीन है और मॉडर्न जो वेबसाइट्स के अंदर जो है ये वाली स्क्रीन यूज़ होती है। ये किस तरीके से आपने ईजिली डेवलप करनी है वो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमने जो है फॉन्ट अवेसम के अंदर जो स्पेशल आइकॉन्स अवेलेबल होते हैं उनको हमने यूज़ किया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं और किस तरीके का ये इंटरफेस हमने तैयार किया है, बहुत ही अट्रैक्टिव है। अगर आप लॉगिन के ऊपर कर्सर लेके आते हैं तो इसकी जो आ, कलर है वो आप देख पा रहे हैं किस तरीके से जो है वो आ, चेंज हो रहा है माउस होवर के ऊपर। तो बैकग्राउंड पे हमने जो है एक इमेज को यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे भी जो है हमने इमेज को जो है welcome के आगे जो है वो यूज़ किया है। तो ये वाली स्क्रीन जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट स्क्रीन है हर एक प्रोजेक्ट के लिए जो भी आप ASP.NET के अंदर क्रिएट करते हैं, क्योंकि लॉगिन तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो ये आपको सीखना काफ़ी अच्छा रहेगा। तो चलिए अब हम देखते हैं ये वाली जो login screen है आपने ईजिली जो है CSS की हेल्प के साथ किस तरीके से डेवलप करनी है। तो मैं इसे स्टॉप कर देता हूँ इस प्रोजेक्ट को और इस पूरे प्रोजेक्ट को क्लोज़ कर देता हूँ। फ्रेंड्स Students, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए यहाँ से सिलेक्ट करते हैं प्रोजेक्ट। अब आपने यहाँ पे जो है एक एम्प्टी वेबसाइट सिलेक्ट करना है और अब आपने ब्राउज़ करना है और कहीं पे भी आ, आ, यहाँ पे मैं एक फ़ोल्डर क्रिएट कर देता हूँ, लेटेस्ट Modern Login Screen. तो चलिए इसको मैं ओके कर देता हूँ, ओपन कर देता हूँ, इसको मैं क्रिएट कर देता हूँ इस प्रोजेक्ट का एक फ़ोल्डर और इस फोल्डर के अंदर सारा ही जो प्रोजेक्ट है वो मैं अपना क्रिएट करूँगा। यहाँ से आपका विजुअल सी शार्प जो है वो सिलेक्ट होना चाहिए और इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। तो चलिए इसमें एक ब्लैंक वेब फॉर्म जो है वो ऐड करते हैं, माउस को राइट क्लिक करके सोल्यूशन के अंदर, और यहाँ से एक ब्लैंक वेब फॉर्म जो है वो क्रिएट करते हैं। और इस वेब फॉर्म का जो नेम है वो आप कोई भी नेम रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ लॉगिन स्क्रीन। तो चलिए इसको मैं ऐड कर देता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर। तो फ्रेंड Students, यहाँ पे हमें दो इमेजेस चाहिए। एक तो ये वाली इमेज आप welcome के नीचे देख रहे हैं आइकॉन, और एक बैकग्राउंड इमेज। तो दोनों ही इमेजेस जो है वो मैंने डाउनलोड की हुई हैं इंटरनेट से, आप देख सकते हैं यहाँ पे बैकग्राउंड बुक नाम की, और इसकी डायमेंशन आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी है। और इसी तरीके से ये गर्ल वाली जो इमेज है ये भी मैंने डाउनलोड की हुई है इंटरनेट से। तो आप अपने अकॉर्डिंगली जो है इमेजेस जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इन इस पूरे फोल्डर को जो इमेज नेम का फोल्डर है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको जो है हमने प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो पेस्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं इसको जो है पूरे फोल्डर को जो है वो पेस्ट कर देता हूँ। तो दोनों ही इमेजेस जो है वो मेरी यहाँ पे आ चुकी हैं। तो चलिए अब हमने जो है डेवलपमेंट शुरू करनी है। तो हम डिज़ाइन से डेवलपमेंट नहीं शुरू करेंगे, हम इसके सोर्स से ही डेवलपमेंट शुरू करेंगे, क्योंकि हमने CSS को भी जो है वो अप्लाई करना है। तो यहाँ पे एक और हम जो है अपने प्रोजेक्ट के अंदर एक स्टाइल शीट जो है Cascading Style Sheet की जो फाइल है वो क्रिएट कर देते हैं पहले से ही। तो यहाँ पे मैं स्टाइल शीट को सिलेक्ट करूँगा और आप अपना जो स्टाइल शीट का नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ लॉगिन स्टाइल। तो इसको मैं जो है ऐड कर देता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर। तो ये मेरी जो CSS की फ़ाइल है ये भी बन चुकी है। तो चलिए सबसे पहले बॉडी के अंदर जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ है आपने पहले से बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास कोडिंग होती है, इसको हमने डिलीट कर देना है। और टाइटल के अंदर आप कोई भी जो है टाइटल लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ login screen online book store. तो चलिए अब आपने अपने इस जो ASPX का जो पेज है, वेब फॉर्म है, इसके साथ जो हमारी ये CSS की फ़ाइल है इसको लिंक करना है। तो लिंक करने के लिए यहाँ पे हम लिंक टैग को जो है वो यूज़ करेंगे। यहाँ पे रिलेशन प्रोवाइड करेंगे। रिलेशन क्या है? स्टाइल शीट। और अब आपने यहाँ पे हाइपर रेफरेंस के थ्रू जो है आपने CSS की जो फाइल है वो यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। और चलिए यहाँ पे मैं इसको जो है वो क्लोज़ कर देता हूँ। अब सेकंड यहाँ पे एक मैंने और स्टाइल शीट यहाँ पे यूज़ की है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपने एक और यहाँ पे कोड है, क्योंकि हमने यहाँ पे आ, ये आइकॉन ही यूज़ की है। तो ये बेसिकली फॉन्ट अवेसम के थ्रू ही हम इसको जो है फैच कर कर सकते हैं। इसलिए हमें ये वाली जो CSS की फ़ाइल है इसका CDN ये हमें कॉपी करना पड़ेगा और यहाँ पे पेस्ट करना पड़ेगा। आप यहाँ से जो है इसको नोट डाउन कर सकते हैं।
आ, एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है, जब भी आपने इंटरनेट वाला इस तरीके का जो स्टाइल शीट का लिंक है यूज़ करना है और जब भी आपने प्रोजेक्ट को रन करना है तो आपका जो इंटरनेट है वो अनेबल होना चाहिए, क्योंकि ये CSS की फ़ाइल हमारे प्रोजेक्ट के अंदर नहीं है। ये बेसिकली सर्वर के ऊपर किसी आ, आ, किसी वेब सर्वर के ऊपर पड़ी हुई है और इंटरनेट के थ्रू ही जब प्रोजेक्ट हमारा रन होगा तो उसको जो है वो आ, हमारा सर्वर जो है वो असेस करेगा। तो चलिए इस तरीके से मैंने इसको यूज़ कर लिया। दोनों ही जो स्टाइल शीट्स हैं वो मैंने प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो ऐड कर दी हैं। अब हम जो है अपना ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो यहाँ पे रेडी करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक DIV tag लेते हैं और यहाँ पे क्लास यूज़ करेंगे कंटेनर। तो नेम आप क्लास का कोई भी रख सकते हैं, आ, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अब हमने एक कंटेनर नाम का जो यहाँ पे क्लास है, जो DIV tag है वो यूज़ किया है। इसके अंदर अब हमने क्या करना है, इसको, इसका फ़ॉन्ट थोड़ा सा मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि देखने में आपको दिक्कत कोई परेशानी ना हो। अब हम फॉर्म टैग यूज़ करेंगे। एक्शन के अंदर हमने हैश लिखना है। अभी हमने कोई ऐसी आ, कोई भी आ, पेज का यहाँ पे लिंक नहीं प्रोवाइड करना, तो यहाँ पे हैश ही रहने देते हैं, क्योंकि हम बेसिकली आपको बता रहे हैं कैसे आप ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे रन एट सर्वर लिख देता हूँ मैं। तो चलिए फॉर्म टैग भी मेरा आ चुका है। अब हमने इस फॉर्म टैग के अंदर करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस फॉर्म टैग के अंदर सबसे पहले हमने क्योंकि यहाँ पे वेलकम यूज़ किया है, तो वेलकम के लिए यहाँ पे एच वन टैग को यूज़ करेंगे हम। यहाँ पे एच वन टैग यूज़ करते हैं और इसको भी जो है वो क्लास प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि इसकी जो स्टाइलिंग है, फॉर्मेटिंग है वो हम CSS के थ्रू करेंगे। तो चलिए एच वन टैग मेरा आ गया, इसके अंदर मैं लिख देता हूँ वेलकम और इसको साथ साथ सेव करते जाता हूँ। और अब हमने यहाँ पे इमेज को यूज़ किया है, तो इस इमेज को डिस्प्ले करवाने के लिए यहाँ पे हम फिर से DIV tag use करते हैं, क्लास यूज़ करेंगे और इसके अंदर हम इसकी क्लास का नेम जो है आप कोई भी रख सकते हैं, बस सेम नेम आपको CSS की कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फॉर्म अंडरस्कोर इमेज रख देता हूँ। अब हम यहाँ पे इमेज के थ्रू जो है जो हमारी इमेज है उसको हम सेट करेंगे। तो यहाँ से सिलेक्ट करते हैं इमेज फोल्डर और गर्ल विद बुक। तो चलिए इसको मैं ओके कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे अल्टर, कहने का मतलब अगर कभी भी इमेज जो है वो असेस ना हो पाए तो यहाँ पे टेक्स्ट जो है यूज़र को प्रिंट होना चाहिए। तो यूज़र फ़ोटो इस तरीके से मैंने जो है अल्टरनेटिव टेक्स्ट जो है वो ले लिया है। तो यहाँ पे ये DIV tag जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसको मैं, आप चाहें तो इसको यहाँ से आप जो है कोलैप्स कर सकते हैं। तो मैंने वो बंद कर दिया है ताकि कोड आप क्लियरली बाकी सारा देख पाएँ। और अब हमने आ, क्योंकि यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं यूज़र नेम और पासवर्ड, इसको एक ग्रुप की तरह हमने लेना है। तो यहाँ पे मैं DIV फिर से क्लास यूज़ करूँगा और क्लास का नेम यहाँ पे मैं रख देता हूँ फॉर्म ग्रुप, और CSS के थ्रू जो है इसकी स्टाइलिंग जो है वो हम करेंगे। तो चलिए इस क्लास के अंदर अब हमने कोडिंग करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने आप देख पा रहे हैं मैंने एक आइकॉन यहाँ पे डिस्प्ले करवाया है। ये यूज़र नेम वाला जो आप देख पा रहे हैं मैसेज मैसेज टाइप का जो आइकॉन है, इसको मैंने यहाँ पे प्रिंट करवाया है, डिस्प्ले करवाया। आप चाहे तो डिफरेंट डिफरेंट जो आइकॉन है वो फॉन्ट अवेसम से ले सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे आई टैग यूज़ करूँगा और यहाँ पे इसको क्लास प्रोवाइड करता हूँ और यहाँ पे मैं इस तरीके से कोड लिखता हूँ जिससे मैं आइकॉन जो है वो डिस्प्ले करवा पाऊँ फॉन्ट अवेसम जो CSS की फ़ाइल है उसी की हेल्प के साथ, जो मैंने ऊपर जो है यहाँ पे जो है मेंशन की है। चलिए यहाँ पे हमने कर दिया है इस तरीके से। और अब आपने आइकॉन के साथ ही हमने ये जो टेक्स्ट बॉक्स है यूज़र नेम फिल करने के लिए वो डिस्प्ले करवाना है। तो टूल बॉक्स से मैं टेक्स्ट बॉक्स को जो है वो डबल क्लिक करके यहाँ पे लेके आऊँगा और यहाँ पे आप इसका प्लेस होल्डर जो है वो सेट कीजिए ताकि यूज़र को जो है वो टेक्स्ट नज़र आए यूज़र नेम इस तरीके से। और इसका भी जो अपने CSS की जो क्लास है इसको प्रोवाइड करनी है, तो यहाँ पे CSS क्लास और इसका जो नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ इनपुट बॉक्स। तो चलिए इस तरीके से जो है हमने CSS की क्लास जो है वो इसको अप्लाई कर दी है। अब हमने यहाँ पे जो है हमारा एक ग्रुप जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ये वाला ग्रुप जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमने इसी ग्रुप को फिर से कॉपी करना है और इसको जो है वो नीचे जो है वो आप पेस्ट कर दें और इसको जो है टेक्स्ट बॉक्स टू आपने लेना है और यहाँ पे भी इनपुट बॉक्स ही यूज़ करेंगे। और यहाँ पे जो है इस क्लास की जगह पे अब हम आ, क्योंकि यहाँ पे लॉक जो है वो प्रिंट करवाना चाहते हैं, तो चलिए यहाँ पे लॉक हम जो है वो आ, देने के लिए यहाँ पे दोबारा से इसको चेंज कर देते हैं और यहाँ पे F A S F A hyphen lock इस तरीके से मैं लिख देता हूँ और बाकी जो है आपने ग्रुप उसी तरीके से रहने देना है। तो अब हमने आ, ये वाला काम तो कर दिया, एक बार रन करके दिखा देता हूँ प्रोजेक्ट आपको आ, कितना ये जो है सक्सेसफुली बन पाया है। तो यहाँ पे अभी तो CSS की हमने सेटिंग नहीं की, तो यहाँ तक जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है प्रोजेक्ट। अब हमने ये नीचे वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट करना है, रिमेंबर मी, फॉरगेट पासवर्ड और लॉगिन। तो चलिए इसी के लिए हम यहाँ पे जो है तो फॉन्ट अवेसम के आइकॉन्स किस तरीके से यूज़ करने हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे फॉन्ट अवेसम लिखिए आप, इस तरीके से वेबसाइट को खोलिए। यहाँ पे काफ़ी सारे आइकॉन हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये यूज़र वाला जो आइकॉन है ये किस तरीके से यूज़ करना है। तो इसको आपने सिंपली ये जो क्लास है एफ ए, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये क्लास आपने जूम कर देता हूँ इसको थोड़ा सा, इसको आपने कॉपी करना है और इसको जो है यहाँ पे जो है जहाँ पे इनवेल्प यूज़ किया है हमने उसकी जगह पे मैं ये यूज़ कर देता हूँ और इसको सेव करता हूँ। एक बार इसको रन करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आइकॉन जो है वो आपका चेंज होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अब आइकॉन जो है वो मेरा, इसको जूम कर देता हूँ, ये आइकॉन आप देख पा रहे हैं इस तरीके से जो है वो चेंज हो चुका है। तो फॉन्ट अवेसम वेबसाइट ये आप नोट कर ले, font awesome dot com, और यहाँ से आप कोई भी आइकॉन जो है सी डी एन को यूज़ करके, जो CSS की इसकी फ़ाइल है उसको यूज़ करके जो है वो आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर वो यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हमने बॉटम वाला जो पार्ट है वो करना है, तो DIV tag use करेंगे, यहाँ पे क्लास यूज़ करेंगे और यहाँ पे कोई भी नेम आप रखते हैं, मैं यहाँ पे रख देता हूँ फॉन्ट बॉटम और यहाँ पे फॉर्म बॉटम। तो चलिए इस DIV tag के अंदर अब हमने एक चेक बॉक्स जो है वो प्रिंट करवाना है। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, एक हमने चेक बॉक्स प्रिंट करवाना है और साथ में रिमेंबर मी और फॉरगेट पासवर्ड इस तरीके का लिंक जो है वो हमने यहाँ पे डिस्प्ले करवाना है। तो उसके लिए यहाँ पे एक DIV tag और यूज़ करते हैं और इसके अंदर लिखते हैं क्लास चेक, चेक बॉक्स के लिए क्लास का नेम मैंने रखा चेक। और अब मैं इस DIV tag के अंदर जो है टूल बॉक्स से चेक बॉक्स को जो है वो डबल क्लिक करके जो है वो यहाँ पे जो है लेके आऊँगा। और इसकी जो CSS की क्लास है वो हमने यहाँ पे चेक बॉक्स नाम की रखनी है। कोई भी नेम आप रख सकते हैं, बस आपको कोडिंग के अंदर सेम नेम यूज़ करना पड़ेगा। और अब हमने यहाँ पे लेबल को यूज़ करना है और किसके लिए हमने लेबल यूज़ करना है, और हमने लेबल यूज़ करना है, यहाँ पे देख लेते हैं किस किसके लिए। यहाँ पे मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और डायरेक्टली जो है लेबल को जो है वो यहाँ पे यूज़ करता हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ रिमेंबर मी। तो चलिए इसको सेव करते हैं और अब हमारा जो चेक बॉक्स है वो भी यहाँ पे आ चुका है। अब हमने फॉरगेट जो लिंक है, फॉरगेट पासवर्ड वाला लिंक है वो यहाँ पे यूज़ करना है। तो ये वाला टैग तो यहाँ पे बंद हो चुका है चेक वाला, इसको मैं यहाँ पे कोलैप्स कर देता हूँ ताकि फॉर्म ग्रुप के अंदर और क्या आना चाहिए वो आप देख पाएँ। तो अब मैं यहाँ पे आ, दूसरा लिंक यूज़ करूँगा, इसको अभी के लिए हैश कर देते हैं पेज, क्योंकि हमने बनाया नहीं है रिमेंबर पासवर्ड वाला और सॉरी फॉरगेट पासवर्ड वाला। तो यहाँ पे क्लास यूज़ करेंगे फॉरगेट।
और चलिए इस लिंक के अंदर आपने लिखना है फॉरगॉट पासवर्ड। तो इस तरीके से मैंने लिख दिया है, इसको रन करते हैं एक बार। अब आप देख सकते हैं इस तरीके से ये जो नीचे रिमेंबर मी और फॉरगॉट पासवर्ड का लिंक जो है वो बन चुका है, क्योंकि अभी हमने CSS जो है वो अप्लाई नहीं की, तो जब अप्लाई करेंगे तब ये और भी अट्रैक्टिव जो है वो निकल के आएगा। अब हमारे पास जो ये वाला फॉर्म ग्रुप है ये भी हमने क्लोज कर देना है। तो ये पूरा फॉर्म ग्रुप जो है वो बन चुका है। इसको मैं कोलैप्स कर देता हूँ, ये देख सकते हैं फॉर्म ग्रुप को मैंने बंद कर दिया है। अब लास्ट में हमारे पास जो है वो बचा है बटन, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट में बटन ही हमारे पास बचा है। तो इसको किस तरीके से यूज़ करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपने फिर से DIV tag use करना है, क्लास, और यहाँ पे यूज़ करेंगे बटन। अब इसके अंदर हमने बटन को यूज़ करना है इस DIV tag के अंदर। इसको मैं पहले स्टॉप कर देता हूँ प्रोजेक्ट को। टूल बॉक्स से अब हम यूज़ करेंगे बटन, तो बटन को डबल क्लिक करके यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया है। और अब मैं इसका जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे लिख देता हूँ लॉगिन, और साथ में जो क्लास है वो हम यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं BTN। कोई भी आप नेम यहाँ पे रख सकते हैं, बस आपको कोडिंग के अंदर जो है वो CSS की कोडिंग के अंदर सेम नेम यूज़ करना पड़ेगा। तो इसको मैं सभी को एक्सपेंड कर देता हूँ ताकि फुल कोड जो है वो आप देख पाएँ। फिर से मैं आप, आपको दिखा देता हूँ। हमने सबसे पहले दो यहाँ पे स्टाइल शीट्स के जो लिंकिंग है वो की है, फिर हमने यहाँ पे कंटेनर टैग यूज़ किया है, फिर हमने फॉर्म टैग यूज़ किया है, फिर हमने यहाँ पे एच वन टैग यूज़ किया है, फिर हमने इमेज को डिस्प्ले करवाया, फिर हमने दो टेक्स्ट बॉक्सेस को इस तरीके से DIV tag के थ्रू प्रिंट करवाया, और यहाँ पे हमने फॉन्ट अवेसम के आइकॉन्स को यूज़ किया है, और फॉर्म बॉटम के अंदर चेक बॉक्स और रिमेंबर मी और फॉरगेट पासवर्ड को यूज़ किया, और सबसे नीचे हमने एक बटन को जो है वो लगाया है। अब हमारा जो अगला टास्क है वो है हमने यहाँ पे CSS के अंदर कोडिंग करनी है। तो वो हम जो कोडिंग है वो नेक्स्ट वीडियो का जो सेकंड पार्ट होगा इस वीडियो का, उसमें मैं आपको बताऊंगा। पहले आप इस आ, आ, जो HTML की कोडिंग है इसको किस तरीके से करना है ये आप सीख लें, और फिर मैं नेक्स्ट वीडियो जब अपलोड करूंगा उसमें आपको मैं ईजीएस्ट वे जो है वो बताऊंगा CSS की कोडिंग के लिए। तो फ्रेंड्स Students, इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए, अपना जो सपोर्ट है वो बनाए रखिए और हमें donations जो हैं वो भेजते रहिए इसी तरीके से, ताकि हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोस जो हैं वो आपके लिए लाते रहें। और अगर हमारी pendrive आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस 999 में हमारे पास अवेलेबल है। काफ़ी स्टॉक हमारे पास पड़ा हुआ है, हमने न्यू pendrive का स्टॉक मंगवाया था और आप जो है अभी जो है pendrive जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो thanks friends for watching our videos.